मैं हूं अली एजाज़। आज हम Red Hat RHCSA का लेक्चर नंबर नाइन स्टार्ट करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि रेड हैट पे यानी फाइल लिनक्स में कौन कौन सी परमिशंस होती हैं, फाइल पे परमिशंस का क्या इफेक्ट होता है और फोल्डर्स पर परमिशन का क्या इफेक्ट होता है। फिर हमने देखी थी कि रीड परमिशन की क्या काम करती है, राइट परमिशन क्या काम करती है और एग्जीक्यूट परमिशन क्या काम करती है। फिर उनकी हमने वैल्यूज़ देखी थी बाइनरी फॉर्म में। आज हम देखते हैं Special Permission. Special Permission क्या होती हैं। Create and configure set GID directories for collaboration. Special permission हम इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे हम अपनी set GID, set UID और स्टिकी बिट को किस तरह सेट और कॉन्फ़िगर कर सकते हैं अपनी डायरेक्टरीज फाइल्स के ऊपर। तो सबसे पहले Special Permission, हमारे पास तीन किस्म की Special Permission होती है, एक स्टिकी बिट, एक सेट यूआईडी और एक सेट जीआईडी। जो सेट यूज़र आईडी है वो ओनली सेट जो होती है वो can be set on files and directories. जो सेट ग्रुप आईडी होती है वो can be set on file and directories. Sticky bit only only for directories to prevent deletion, यानी कोई भी डाटा आपका, कोई भी यूज़र आपका डाटा डिलीट नहीं कर सकता, सिर्फ वही ओनर आप अपना डाटा डिलीट कर सकते जिसने फाइल्स डायरेक्टरी के अंदर क्रिएट की हुई हैं। उसके बाद These permissions are needed to improve security. In executed program is owned by root and the set UID permission is set, then no matter who execute the program is run as if being executed by root. अगर किसी पर किसी एग्जीक्यूट फाइल के ऊपर या किसी स्क्रिप्ट के ऊपर कोई भी परमिशन ऐसी है जो सेट यूआईडी लगी हुई है, अगर उस फाइल के ऊपर परमिशन सेट यूआईडी लगी हुई है तो वो फिर कोई भी यूज़र, नॉर्मल यूज़र भी उसको रन कर सकता है रूट की यूज़र की मदद से, क्योंकि ये उस सेट यूआईडी परमिशन उसको अलाउ करती है कि वो नॉर्मल यूज़र भी उस फाइल को, उस स्क्रिप्ट उस स्क्रिप्ट को रन कर सके। जिस तरह हमने आर डब्ल्यू एक्स की हमने बाइनरी फॉर्म देखी थी कि उसमें बाइनरी में क्या नंबर होते हैं, इसी तरह स्टिकी बिट के लिए एक यूज़ किया जाता है और सेट यूआईडी के सेट जीआईडी के लिए दो यूज़ किया जाता है और सेट यूआईडी के लिए फोर यूज़ किया जाता है। लास्ट टाइम हमने बात की थी कि एक शुरू में एक डिजिट होता है, उसके बाद हमारे पास राइट के लिए यूज़र ओनर के लिए सेवन, ग्रुप के लिए सेवन और अदर्स के लिए सेवन। टोटल ये हमारे पास ओवरऑल परमिशन होती है। जो ये शुरू में जो नंबर होता है ये हम Special Permission के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पे हम वन यूज़ कर सकते हैं, टू यूज़ कर सकते हैं और फोर यूज़ कर सकते हैं।
Set UID, set UID क्या होती है? If set, if set UID bit is set on a file and a user can user executive executed it, the process will have the same rights on the owner of the file has been executed. अगर किसी एग्जीक्यूटेबल फाइल के ऊपर यानी किसी स्क्रिप्ट के ऊपर सेट यूआईडी कॉन्फ़िगर कर दी गई है तो वो जो ओनर है उस फाइल का उसके पास भी सेम वही राइट्स होंगे जो एक नॉर्मल यूज़र को मिलेंगे। यानी अगर कोई एग्जीक्यूटेबल फाइल को नॉर्मल यूज़र रन करता है सेट यूआईडी की मदद से तो जो ओनर के पास राइट्स थे वही शिफ्ट हो जाएंगे नॉर्मल यूज़र के पास। तो set UID display as S small S in owner executive field, यानी इसका मतलब ये है कि जो ओनर के पास जो फील्ड होती है आर डब्ल्यू एक्स की, तो जब हम सेट यूआईडी कॉन्फ़िगर कर देते हैं तो उसकी जगह जब हम आर डब्ल्यू एक्स जब हम सेट यूआईडी कॉन्फ़िगर कर देते हैं तो इस पे जो परमिशन होती है वो आर डब्ल्यू एस हो जाती है। इधर एस हमारे पास जो आता है वो दो, दो तरह का आता है, एक स्मॉल एस आता है और एक कैपिटल एस आता है। अगर अब हम देखते हैं स्मॉल एस में क्या फ़र्क है और कैपिटल एस में क्या फ़र्क है, वो हम नेक्स्ट में देखेंगे। नीचे नोट में लिखा हुआ है special permission can be quite dangerous because if you have a set UID shell which is owned by one user, other user essential inherit to the file permission by executing it, hence they have the ability to remove the remove all files which owned by the real user. अगर किसी एग्जीक्यूटेबल फाइल के ऊपर set UID permission set की हुई है तो जो नॉर्मल यूज़र है वो उस फाइल को रिमूव भी कर सकता है, उस फाइल में चेंजेस भी कर सकता है, उस फाइल को मॉडिफाई भी कर सकता है। किसकी मदद से? सेट यूआईडी परमिशन की मदद से। इसलिए, इसलिए ये लिखा गया कि ये परमिशन बहुत डेंजरस होती है। सब हम पहले सेट यूआईडी परमिशन चेक कर लेते हैं कौन कौन सी होती है, उसके बाद फिर हम आगे सेट ग्रुप आईडी देखेंगे। अभी हम सेट यूज़र आईडी देखते हैं। सेट यूज़र आईडी को यूज़ करने से पहले लास्ट लेक्चर में हमने परमिशन देखी थी आर डब्ल्यू एक्स की, यानी यूज़र के लिए आर डब्ल्यू एक्स, ओनर के लिए आर डब्ल्यू एक्स, ग्रुप के लिए आर डब्ल्यू एक्स और अदर्स के लिए आर डब्ल्यू एक्स। लेकिन हमने ये दो चीज़ें नहीं देखी थी, ये दो किसके लिए होती हैं। ये पहला रूट जो आपको शो कर रहा है ये ओनर का है, दूसरा रूट जो आपको शो कर रहा है ये ग्रुप के लिए होता है। तो मैं एक फाइल क्रिएट करता हूँ, टच फाइल फोर, इसकी परमिशन देखता हूँ। इसकी जो परमिशन है फाइल फोर की जो परमिशन है वो हमारे पास आर ए आर डब्ल्यू, यानी ओनर के लिए आर डब्ल्यू, ग्रुप और अदर्स के लिए सिर्फ रीड ओनली। तो इस ग्रुप का जो ओनर है वो कौन है, रूट है, और रूट इस ग्रुप का यानी इस फाइल का जो ओनर है वो रूट है, और इस फाइल का जो ग्रुप है वो भी रूट ही है। तो मैं चाहता हूँ कि इस फाइल का जो ओनर है वो कोई और यूज़र हो जाए या उसका ग्रुप भी कोई और हो जाए। तो उसके लिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने अपनी मशीन के ऊपर कुछ यूज़र्स क्रिएट किए हुए हैं। ये देखिए कि मेरी मशीन के ऊपर कुछ यूज़र्स क्रिएट हुए हुए हैं, अली, हसन, वसीम, हैदर, इमरान, कमर, एहसन। इसी तरह मैं आपको ग्रुप दिखा देता हूँ। मेरी मशीन के ऊपर कुछ ग्रुप भी क्रिएट हुए हुए हैं, I I T, H R, accounts और एक यूज़र हो रहा है हमारे पास, एक ग्रुप हो रहा है एडमिन का, ये लास्ट पे एडमिन आ रहा है। तो मैं चाहता हूँ अब इस फाइल की जो परमिशन है, फाइल फोर की जो जो ओनर है और उसका जो ग्रुप है वो चेंज कर दिया जाए। तो उसको चेंज करने का तरीका ये होता है, इसकी कमांड है C H own change ownership, कि इसकी ओनरशिप चेंज कर दी जाए। तो इसकी ओनरशिप मैं दे देता हूँ अली को, और साथ डॉट डाल के अली यूज अली को एक ग्रुप दे देता हूँ फाइल फोर। तो अब देखें इसकी परमिशन जो हो गई है वो इसकी जो ओनरशिप, अब इसकी ओनरशिप कौन हो गई है, अब इस फाइल का ओनर कौन हो गया, अली इस फाइल का ओनर है और अली ही इस फाइल का ग्रुप है। अब मैं चाहता हूँ कि ये फाइल मैं चेंज कर देता हूँ, change own Ali dot I T file four. अब अब क्या हो गया, अब अली इस फाइल का ओनर है फाइल फोर का, लेकिन जो आईटी है ये आईटी एक ग्रुप है, तो ये जितने भी इस आईटी ग्रुप के अंदर जो मेंबर होंगे वो सब के सब इस फाइल को एक्सेस कर सकते हैं। किसकी मदद से, इस ग्रुप की मदद से, यानी इसको रीड कर सकते हैं। जितने भी हमारे पास यूज़र होंगे आईटी के ग्रुप के जो मेंबर होंगे वो सब के सब फाइल फोर को रीड कर पाएंगे, क्योंकि इसके ऊपर रीड की परमिशन है।
तो फिलहाल अभी मेरे पास आईटी ग्रुप के अंदर कोई मेंबर ऐड नहीं है, तो मैं आईटी ग्रुप के अंदर मेंबर ऐड कर लेता हूँ। User modify minus G IT Hasan Waseem और अली। ठीक है, ये मैंने तीन यूज़र आईटी ग्रुप के अंदर ऐड कर दिए हैं। तो अब मैं इसकी फाइल, अब अब जितने भी जो मैंने ग्रुप यानी आईटी ग्रुप के अंदर तीन यूज़र ऐड थे, अब जो हसन है और वसीम है वो इस फाइल को सिर्फ रीड कर सकता है, राइट नहीं कर सकता। लेकिन अली इस फाइल को रीड भी कर सकता है और राइट भी कर सकता है। उसकी वजह यह है क्योंकि अली इस फाइल का ओनर भी है और अली के पास जो परमिशन है वो रीड रीड राइट की है। ठीक है, अब हम अपने आते हैं user ID set U I D की तरफ। तो मैं आपको पहले एक दिखा देता हूँ एक file L L E T C U S R bin password. अब इस पासवर्ड फाइल के ऊपर सेट यू आई डी सेट हुई हुई है, सेट यूज़र आईडी यानी सेट यू आई डी जो सेट हुई हुई है वो एस हुई है, स्मॉल एस, आर पहला आर रीड ओनली, फिर ये एस। इसका मतलब ये है कि जो हम जो भी नॉर्मल यूज़र जब भी अपना पासवर्ड चेंज करेगा तो इस एस की मदद से वो कर पाएगा चेंज, क्योंकि ये एडमिनिस्ट्रेटर कमांड है तो ये नॉर्मल यूज़र भी रन कर सकता है। नॉर्मल यूज़र किसकी मदद से रन कर सकता है? एस यू एस की मदद से, यानी सेट यूज़र आईडी की मदद से। तो हम इस इसी फाइल फोर के ऊपर ये कॉन्फ़िगर ये सेट करके देखते हैं। इसको सेट करने का तरीका ये है, C H mod U plus S file four. तो इसके ऊपर फाइल फोर के ऊपर सेट यू आई डी कॉन्फ़िगर हो गई है, सेट हो गई है। लेकिन यहाँ पर और ऊपर आप देखें, यहाँ पर कैपिटल एस है जबकि यहाँ पर स्मॉल एस है। इसकी वजह ये है क्योंकि इस इस फाइल के पास एग्जीक्यूट की परमिशन है, यानी ओनर के पास एग्जीक्यूट की परमिशन है, इसलिए इसका जो एस है वो जो कैपिटल एस है, इसलिए इसका कैपिटल एस आ रहा है। जबकि जबकि इस फाइल के पास ओनर के पास एग्जीक्यूट की भी परमिशन है, इसलिए स्मॉल एस आ रहा है। यानी अगर किसी ओनर के पास एग्जीक्यूट की परमिशन होगी तो वो एग्जीक्यूट के तो स्मॉल एस होगा, और अगर कैपिटल एस है तो नॉन एग्जीक्यूट।
तो हम इसी फाइल फोर को एग्जीक्यूट भी बना के देख लेते हैं। Chmod a plus u plus x file four. हमें सिर्फ यूज़र को, ओनर को एक्स की परमिशन देनी है, तो इसलिए मैं सिर्फ यू प्लस एक्स यूज़ कर रहा हूँ। तो अब देखते हैं, देखो पहले इसके पास कैपिटल एस था, अब इसके पास स्मॉल एक्स हो गया, क्योंकि अब इसके पास एग्जीक्यूटेबल की भी परमिशन होगी। अब ये जो ओनर है इस फाइल को एग्जीक्यूट भी कर सकता है, रन भी कर सकता है। ये थे हमारे पास यूज़र आईडीज, यानी सेट यूज़र आईडी के हम अपनी मशीन के ऊपर यूज़र आईडी को किस तरह सेट कर सकते हैं। तो एग्जाम के अंदर सेट यूआईडी के हवाले से एक सवाल लाजमी आता है। इसी तरह सेट जीआईडी के सेट जीआईडी के लिहाज से भी एक सवाल लाजमी आता है। सेट जीआईडी और सेट यूआईडी, इन दोनों के, के लिहाज से एक एग्जाम में एक सवाल लाजमी आता है। या सेट यूआईडी आ जाएगा या सेट जीआईडी आ जाएगा, दोनों में से कोई एक सवाल आपको लाजमी आएगा। और फाइल परमिशन का, फाइल परमिशन के लिहाज से भी एक क्वेश्चन लाजमी होगा एग्जाम के अंदर। तो पहले कुछ सवाल होगा, कुछ पहले जो पहले जो होगा उसमें दो पार्ट होंगे एग्जाम के फाइल परमिशन के लिहाज से। एक में नॉर्मल परमिशन के लिहाज से कुछ उसने चीज़ें पूछी होंगी, एक में उसने Special Permission के लिहाज से पूछी होंगी, फिर उसमें एक ने उसने एसीएल भी पूछे होंगे कि एसीएल एसीएल भी इस फाइल फोल्डर्स के ऊपर सेट करो, वो देखो। फिर हम एसीएल देखेंगे, एसीएल अभी हमारे पास क्या चीज़ है, एसीएल अभी हम नहीं देख रहे। अब हम देखते हैं set set G I D. Set G I D क्या होता है कि सेट ग्रुप आईडी, इसका मतलब ये है कि ग्रुप आईडी, जिस तरह हमने यूज़र आईडी सेट की है इसी तरह हम ग्रुप आईडी भी सेट करेंगे। तो उससे पहले कॉन्फ़िगर करने से पहले, इसको सेट करने से पहले हम देख लेते हैं सेट जीआईडी क्या होती है। Set GID permission is similar to the set UID except the process affect the group ID is changed to the group owner of the file and the user is granted access based on the permission assigned to the group. अब पहले में यह था कि जब हम सेट यूआईडी करते थे सिर्फ ऑन जो यूजर्स थे सिर्फ उनको एग्जीक्यूटेबल की परमिशन मिलती थी। किसकी मदद से? सेट यूआईडी की मदद से। जो अदर यूजर्स थे, जो ओनर के अलावा जो अदर यूजर्स थे उनको सिर्फ सेट यूआईडी की रन की परमिशन जो मिलती थी वो सिर्फ सेट यूआईडी की मदद से मिलती थी। अब इस केस में सेट ग्रुप आईडी की केस में उस ग्रुप के अंदर जितने भी मेंबर्स होंगे उन सबको एग्जीक्यूटेबल की परमिशन मिल जाएगी। इसको भी सेम एस से ही डिनोट किया जाता है, लेकिन ये एग्जीक्यूटेबल परमिशन आती है आर डब्ल्यू एक्स यू ओनर के लिए, आर W S, ये ग्रुप के लिए। इसी तरह इसमें भी स्मॉल और कैपिटल दो एस आते हैं। स्मॉल उसी तरह अगर वो एग्जीक्यूटेबल परमिशन है, यानी वो स्क्रिप्ट है कोई, उसके ऊपर एग्जीक्यूटेबल परमिशन सेट की हुई है तो स्मॉल एस, अगर एग्जीक्यूटेबल परमिशन सेट नहीं की हुई तो capital S. If set G I D is bit is set on any directory, all sub directories and file created inside will get same group ownership as main directory, it does not matter who is creating. अगर मैंने किसी डायरेक्टरी के ऊपर set G I D permission set कर दी गई है तो उसके अंदर जितनी भी मैं सब डायरेक्टरीज बनाऊंगा, जितनी भी मैं फाइल्स बनाऊंगा या सब डायरेक्टरीज बनाऊंगा, तो उसका उसका ग्रुप कौन होगा, सेम वही उस पे परमिशन सेट हो जाएगी जो पेरेंट डायरेक्टरी के ऊपर परमिशन थी ग्रुप की। यानी अगर हम कोई और ग्रुप मेंबर आके बनाता क्रिएट, या किसी और डिफरेंट ग्रुप मेंबर का आके उसके ऊपर फाइल राइट करनी शुरू कर देता है, उसके अंदर फाइल क्रिएट करता है या डायरेक्टरी क्रिएट करता है, तो उसका ओनरशिप ग्रुप चेंज हो जाएगा। ये अभी हम करके देखते हैं कि इसका क्या मतलब है। उसके बाद स्टिकी बिट्स, सबसे पहले हम ग्रुप आईडी चेक करते हैं। तो इसी फाइल के ऊपर मैं फाइल फोर के ऊपर सेट करता हूँ, बल्कि इसके लिए हम फाइल नई क्रिएट कर लेते हैं। टच फाइल सिक्स फाइव, इसकी परमिशन देखते हैं। बाय डिफॉल्ट इसके ऊपर वही सेम परमिशन है ओनर के लिए आर डब्ल्यू, बाकियों के लिए आर, सिर्फ रीड ओनली। तो इस पर मैं परमिशन सेट करता हूँ। उसी तरह C H mod G plus S, group के लिए जी और यूज़र के लिए you, file six. अब इसके ऊपर भी देखें, इसके ऊपर जो परमिशन सेट होगी वो कैपिटल एस परमिशन सेट होगी, क्योंकि इसके बाद एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं है। तो मैं इसका भी हम ओनर ओनर चेंज कर देते हैं। इसका ओनर मैं कर देता हूँ वसीम, और उसका जो ग्रुप बना देता हूँ वो मैं इसका ग्रुप बना देता हूँ अकाउंट का, उसको file six, C H on accounts. अच्छा, अब इसका जो फाइल सिक्स का जो ओनर है वो वसीम है, जो उसका ग्रुप है वो अकाउंट है, यानी अकाउंट्स के अंदर जितने भी मेंबर्स होंगे वो सब के सब इस फाइल को रीड कर सकते हैं। किसकी मदद से? आर की मदद से। और इसके ऊपर क्या सेट हुई हुई है? ग्रुप आईडी भी सेट हुई हुई है, जी आईडी भी सेट हुई हुई है। तो मैं इस ग्रुप अकाउंट के अंदर कुछ मेंबर्स भी ऐड कर देता हूँ। User mod minus G हसन माइनस जी, इसमें इसके अकाउंट्स के अंदर हसन, इसके अलावा कमर, एहसन। ये मैंने तीन यूज़र इसके अंदर ग्रुप्स में ऐड कर दिए इस अकाउंट ग्रुप के अंदर। अब हसन, कमर और एहसन इस फाइल को रीड कर सकते हैं और साथ साथ इसके ऊपर एग्जीक्यूटेबल परमिशन भी है, यानी इसके ऊपर Special Permission भी सेट है। किसकी सेट है? ग्रुप आईडी की। अब इसकी एग्जांपल एज इट इज़ तो आपको क्लियर नज़र नहीं आएगी, लेकिन अगर हम डायरेक्टरी बनाते हैं तो उस डायरेक्टरी के अंदर आपको इसकी एग्जांपल्स ठीक नज़र नज़र आएगी। मैं एक डायरेक्टरी क्रिएट कर लेता हूँ जी आई डी के नाम से। इस पर Special Permission इस पर पहले देख लेते हैं कौन सी है। ओनर के लिए आर डब्ल्यू एक्स है, बाकियों के लिए रीड ओनली, रीड और एग्जीक्यूट की परमिशन है। तो मैं इसका ओनरशिप जो चेंज कर देता हूँ सी एच ऑन वसीम और अकाउंट्स। तो अब इसकी ओनरशिप जो होगी वो वसीम की होगी ओनरशिप। इसके अंदर जो ग्रुप है वो कौन सा हो गया, अकाउंट्स का ग्रुप हो गया। तो अब मैं इसके अंदर आता हूँ, इस पर मैं ज़रा परमिशन सेट कर देता हूँ। Special permission set, set G I D set, set configure करते हैं इसके ऊपर। तो G plus X S G I D, ये देखिए ये इसके ऊपर परमिशन इसके ऊपर एक्स आ गई। अब इधर कैपिटल एस है, इधर स्मॉल एक्स है, एस है, क्योंकि इसके ऊपर एग्जीक्यूटेबल परमिशन आ गई है, इसलिए इसका स्मॉल एस हो गया। तो अगर अब मैं इसके अंदर, क्योंकि अभी मैं रूट से लॉगिन हूँ, तो मैं जितनी भी फाइल्स क्रिएट करता हूँ, जितनी भी मैं फोल्डर क्रिएट करूँगा, वो मेरे पास किसकी परमिशन से होंगे, वो रूट, रूट की परमिशन से होंगे, रूट ओनर की परमिशन से होंगे, और उसका ग्रुप कौन होगा, रूट होगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक फाइल क्रिएट करके, टच, देखें फाइल हमने 44 क्रिएट की है, तो इसका ओनर जो है वो रूट है और उसका जो ग्रुप है वो भी रूट है। तो अब मैं अगर आके इस फोल्डर के अंदर क्रिएट करता हूँ सी डी जी आई डी, तो इस फोल्डर के अंदर आके मैं कुछ डायरेक्टरी क्रिएट करता हूँ टेस्ट की, और कुछ फाइल क्रिएट कर लेता हूँ A B C D E F. अब ये देखें इसका ओनर कौन सा है, वो ओनर रूट है, लेकिन इसका ग्रुप कौन सा अकाउंट्स का है, क्योंकि जो पेरेंट के ऊपर परमिशन थी ग्रुप ओनर की, वही सेम टू सेम ग्रुप की सबके पास आ गई। उसकी वजह यह है क्योंकि हमने इस पर जो परमिशन सेट की थी वो जी I D permission set की थी। अब इस फोल्डर के अंदर मैं जितने भी यूज़र, जितनी भी मैं सब डायरेक्टरीज क्रिएट करूंगा, जितने भी मैं फाइल्स क्रिएट करूंगा, सबके ऊपर जो परमिशन सेट हो जाएगी वो एस की परमिशन सेट हो जाएगी। अब इधर देखें कुछ चेंज आपको नजर आ रहा होगा, फाइल्स के ऊपर परमिशन सेट नहीं हुई, जबकि ऊपर वो as it is same to same directory set होगी एस की। क्योंकि इसकी वजह यह है कि इस टेस्ट डायरेक्टरी के अंदर भी मैं जितने भी फाइल्स क्रिएट करूंगा या सब डायरेक्टरीज क्रिएट करूंगा उसके ऊपर भी एस परमिशन इनहेरिट हो जाएगी। जिस तरह भी ये टेस्ट करके देख लेते हैं, टच और इसके अलावा एम के डी I R, ये देखें जितनी भी फाइल्स थी उन सब का जो ओनर है, जो ओनर तो वही एज इट इज है जिसने क्रिएट की है, रूट ने फाइल क्रिएट की है, लेकिन रूट का जो ग्रुप आ रहा है वो अकाउंट्स आ रहा है। उसकी वजह ये है क्योंकि इस टेस्ट फोल्डर के ऊपर S permission executive set permission set हुई है, एस परमिशन यानी set G I D permission set हुई है। तो इसकी इसी तरह जितने भी अंदर सब फोल्डर्स, डायरेक्टरीज, फाइल्स सबके ऊपर एस परमिशन इनहेरिट इनहेरिट होती जाएगी। किसकी मदद से? ये सेट जी I D permission की वजह से। एग्जाम में इसका लाजमी एक सवाल आता है सेट जी I D का। जब मैंने एग्जाम दिया था तो उसमें एक सवाल ये था कि जो पेरेंट डायरेक्टरी है उसके ऊपर जो परमिशन है वही एज इट इज परमिशन अंदर जितनी भी सब डायरेक्टरीज हैं उनके ऊपर इम्प्लीमेंट हो जाए, और अगर मैं कोई से न्यू डायरेक्टरी क्रिएट करता हूँ या रैंडमली जितनी भी मेरे पास डायरेक्टरीज या फाइल्स क्रिएट होती हैं उन सब के ऊपर सेम ओनर की यानी सेम ग्रुप की परमिशन आनी चाहिए। तो ये मैं जो एक सवाल आया था सेट जी I D का, हो सकता है आपको भी आ जाए या ग्रुप आईडी का आ जाए या यूज़र आईडी का आ जाए, तो मुझे ग्रुप आईडी का आया था। अब हम देखते हैं स्टिकी बिट्स। स्टिकी बिट क्या होते हैं? If the directory permission है the sticky bit permission set, then the file can be deleted only by the user owner of the file directory or the root user. अगर किसी फोल्डर या फाइल के ऊपर परमिशन सेट कर दी जाए, स्टिकी बिट सेट कर दी जाए, तो सिर्फ उस फाइल को ओनर ही डिलीट कर सकता है और रूट यूजर डिलीट कर सकता है। रूट रूट यूजर इसलिए डिलीट कर सकता है क्योंकि उसके पास किसी उसके ऊपर किसी किस्म की परमिशन इंप्लीमेंट नहीं होती।
इसलिए वो यूज़र वो फाइल्स या फोल्डर्स को डिलीट कर सकता है। तो हम देख लेते हैं स्टिकी बिट के लिए। स्टिकी बिट के अंदर भी सेम वही सिनेरियो है, टी कैपिटल और टी स्मॉल। उसमें सेट यूज़र आईडी में और सेट जी आईडी में एस होता था या स्मॉल एस। स्टिकी बिट के लिए कैपिटल टी या स्मॉल टी। तो मैं कोई फोल्डर क्रिएट करता हूँ, M K D I R sticky bit के नाम से क्रिएट कर लेता हूँ, स्टिकी के नाम से। इसके ऊपर मैं परमिशन सेट करता हूँ। सबसे पहले हम इसकी परमिशन देख लेते हैं, इसको किसने क्रिएट किया है, रूट यूज़र ने, और उसका ग्रुप भी रूट है। तो मैं इसका C H mod URDU IT academy C H on Ali और अली। इसका जो स्टिकी बिट के ऊपर जो मैंने यूज़र इसका बन गया वो अली और अली बन गया। लिहाजा बल्कि मैं इसकी एग्जांपल आपको किसी और डायरेक्टरी में बैठ के देता हूँ, यानी होम, होम के अंदर या इसके अंदर होम वसीम, होम वसीम, यहाँ पे हम फोल्डर क्रिएट करते हैं, M K D I R sticky. इसकी मैं परमिशन सेट देखते हैं, परमिशन की क्या है, इसकी जो परमिशन है वो ग्रुप की और ओनर की रूट रूट है। तो इस पर मैं परमिशन सेट कर देता हूँ, C H own change ownership Ali Ali और स्टिकी। अब इसका, इसका ओनर कौन हो गया, अब इसका ओनर अली हो गया, इसका ग्रुप क्या कौन हो गया, अली हो गया। उस पर जो परमिशन है वो आर डब्ल्यू एक्स है और आर ओनली है और रीड। इसके ऊपर परमिशन मैं सेट करता हूँ, यहाँ इसको ठीक हो गया। इस पर मैं स्टिकी बिट चेक करता हूँ, C H mod O plus T, क्योंकि जो स्टिकी बिट यूज़ की जाती है वो सिर्फ अदर्स के लिए यूज़ की जाती है, ओनर और ग्रुप के लिए नहीं यूज़ की जाती, अदर्स के लिए यूज़ की जाती है। तो ये हो गया, इस पर स्मॉल एक्स, क्योंकि अदर्स के पास, क्योंकि अदर के पास एग्जीक्यूटेबल परमिशन थी इसलिए स्मॉल टी आया। तो मैं यहाँ पर एक फाइल और क्रिएट करता हूँ, स्टिकी के नाम से ही फाइल क्रिएट कर लेते हैं। इस पर मैं पहले परमिशन दिखा देता हूँ।
अच्छा फाइल क्रिएट क्यों नहीं हुई? ठीक है, वो नाम एक जैसा था इसलिए उसने फाइल को क्रिएट नहीं किया। तो स्टिकी वन रूट ने क्रिएट की हुई है, तो मैं इसको चेंज करता हूँ, C H mode O plus T sticky one. अब देखिए इसके ऊपर कैपिटल टी आ रहा है, इसके ऊपर स्मॉल टी था स्टिकी के ऊपर, और स्टिकी वन के ऊपर कैपिटल टी था। इसकी वजह यह है कि स्टिकी वन के ऊपर परमिशन नहीं है एग्जीक्यूटेबल की, और स्टिकी के पास एग्जीक्यूटेबल की परमिशन है। तो मैं स्विच करता हूँ यूज़र को, स्विच करता हूँ यूज़र वसीम, वसीम यूज़र के पास। अब यहाँ पे देखें जो स्टिकी बिट्स है वो किसकी है, अली की परमिशन के साथ है। तो मैं यहाँ पर एक फाइल क्रिएट करता हूँ स्टिकी के अंदर टच, कुछ फाइल्स मैंने क्रिएट की हैं, तो मुझे एरर दे रहा है परमिशन डिनाइड, क्योंकि उसकी वजह ये है, उसकी वजह ये है क्योंकि ये हमारे पास जो जो स्टिकी का था उसकी वजह यह है क्योंकि जो हमारे पास स्टिकी था उसके ऊपर परमिशन लग गई है स्टिकी बिट की। इसकी वजह यह है क्योंकि अब इसके ऊपर जो काम कर सकता है सिर्फ अली यूज़र ही काम कर सकता है, यहाँ अली ग्रुप से रिलेटेड जितने भी मेंबर होंगे वो काम कर सकते हैं। अली ग्रुप से रिलेटेड सिर्फ मेंबर अली ही है, सिर्फ वो इसलिए उस पर काम कर सकता है। उसकी वजह उस, उसके लिए ये है क्योंकि हम उस पर स्टिकी बिट यूज़ हो गई, इसलिए वो वसीम यूज़र इसके ऊपर कुछ भी राइट नहीं कर सकता, ना इसको डिलीट कर सकता है ना इसको राइट कर सकता है। जबकि हमने लास्ट लेक्चर में जब हमने शुरू में लेक्चर्स में जब हमने यूज़र्स क्रिएट की देखे थे तो हमने देखे कि हर यूज़र अपनी होम डायरेक्टरी के अंदर जो चाहे मर्जी करे, चाहे वो फाइल डिलीट करे, चाहे वो क्रिएट करे, क्रिएट करे या डिलीट करे, किसी दूसरी की होम डायरेक्टरी के अंदर जाके ना तो फाइल डिलीट कर सकता है ना तो वो डिलीट क्रिएट कर सकता है। लेकिन जो वसीम यूज़र है वो अपनी ही होम डायरेक्टरी के अंदर अली नाम की जो स्टिकी फाइल बनी है वो डिलीट नहीं कर पा रहा। उसकी वजह ये है क्योंकि इसके ऊपर स्टिकी बिट हमने इम्प्लीमेंट कर दिया। अगर मैं इस फोल्डर को क्रिएट कर डिलीट करने की कोशिश करता हूँ तो मुझे डिलीट उसने कर दिया फोल्डर, क्योंकि उस फोल्डर के अंदर स्टिकी बिट्स थी, उस फोल्डर को हम डिलीट कर सकते हैं, उसके अंदर जितनी भी फाइल्स थे वो हम क्रिएट नहीं कर सक करते। इसके अलावा इसके अंदर मैं इस फाइल को भी क्रिएट कर देता हूँ। अगर मैं अब आपको एक फोल्डर, एक और फाइल क्रिएट करते हैं यहाँ पर, बल्कि वापस रूट में जाते हैं।
यहाँ पर M K D I R sticky one two. अब देखिए यहाँ पे मैंने एक फोल्डर दोबारा क्रिएट किया तो उस पर जो परमिशन है वो रूट रूट की है, तो इसका चेंज ओनरशिप करता हूँ वसीम और इसको अकाउंट्स, ठीक है। इस पर स्टिकी बिट क्रिएट कर देता हूँ, तो इस पर स्टिकी बिट की परमिशन सेट हो गई है, ये टी आ गया। तो अब मैं वापस किसी और यूज़र के स्विच में जाता हूँ, इसके साथ और कौन सा था, हसन था, ठीक है। यहाँ पे मैं एल एस करता हूँ तो मुझे क्या दे रहा है, परमिशन डिनाइड। उसी वजह ये है क्योंकि मैं वसीम की होम डायरेक्टरी के अंदर स्विच हुआ हूँ, तो वसीम की होम डायरेक्टरी के अंदर मैं कुछ भी देख नहीं सकता क्योंकि मुझे परमिशन ही नहीं है कि किसी और यूज़र की मैं होम डायरेक्टरी में जाकर कुछ कर सकूँ। लिनक्स का बाय डिफ़ॉल्ट बिहेवियर है। तो अब हम देख लेते हैं कि स्टिकी बिट के लिए जो हमने यूज़ किया था, स्टिकी बिट के लिए वन और यूआईडी के लिए सेट यूआईडी के लिए टू और ग्रुप आईडी के लिए फोर। हम देख लेते हैं ये फोर किस तरह इम्प्लीमेंट करते हैं। तो मैं उसी तरह वापस आता हूँ डेस्कटॉप के ऊपर ही, तो मैं यहाँ पे एक फ़ाइल क्रिएट करता हूँ, C C touch three three four नाम की फ़ाइल मैंने क्रिएट की है। इसको हम परमिशन सेट करते हैं, तो C H mod one double double one seven seven four, तो थ्री थ्री फोर, तो देखें थ्री फोर फोर के ऊपर स्टिकी बिट टी के साथ एग्जीक्यूट होगी, क्योंकि मैंने इसके ऊपर आर के ऊपर यानी एंड वाली परमिशन के ऊपर मैंने एग्जीक्यूट परमिशन नहीं दी, सिर्फ मैंने रीड की परमिशन दी है, बाकी मैंने कोई परमिशन नहीं दी। तो इसी तरह मैं इस फाइल के ऊपर दोबारा फोर के साथ परमिशन दे देते हैं। जब फोर के साथ परमिशन दी है तो देखें सेट यू आई डी आ गया यूज़र के लिए फोर, वो टी ख़त्म हो गया, क्योंकि हम ए, एक ही परमिशन सेट कर सकते हैं, या स्टिकी बिट सेट कर सकते हैं, या ग्रुप आईडी सेट कर सकते हैं, या यूज़र आईडी सेट कर सकते हैं। इसी तरह मैं यहाँ पर टू सेट कर दूँ तो ये ग्रुप के लिए आ गई S E I D. Sorry वो ऊपर थोड़ी सी मुझसे मिस्टेक होगी, सेट यूज ग्रुप आईडी के लिए टू होता है और सेट यूज़र आईडी के लिए फोर होता है, स्टिकी के लिए वन होता है। यही अभी हमने देखी है परमिशन। एस कैपिटल एस क्या होता है, स्मॉल एस क्या होता है, फिर कैपिटल एस यूज़र आईडी के लिए, ग्रुप आईडी के लिए, स्मॉल एस ग्रुप आईडी के लिए, फिर स्टिकी कैपिटल टी और स्मॉल टी स्टिकी बिट्स के लिए। ये वही एक्सप्लेन किया गया है कि अगर एग्जीक्यूटेबल परमिशन है तो स्मॉल एस, अगर विदाउट एग्जीक्यूटेबल परमिशन है तो कैपिटल एस यूज़र आईडी के अंदर। और अगर ग्रुप आईडी के अंदर सेम वही चीज़ है, ग्रुप आईडी के अंदर अगर एक्स की एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं है तो एग्जीक्यूटेबल परमिशन है तो स्मॉल एस, अगर एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं है तो कैपिटल एस। इसी तरह स्टिकी बिट के लिए एग्जीक्यूटेबल परमिशन है तो अगर एग्जीक्यूटेबल परमिशन नहीं है तो कैपिटल टी, अगर अगर एग्जीक्यूटेबल परमिशन है तो स्मॉल टी। थैंक्स. अगले लेक्चर के अंदर हम देखेंगे हम एसीएल्स किस तरह इंप्लीमेंट कर सकते हैं। इसमें लिमिटेशन ये थी कि हम जो परमिशन सेट करते थे इसमें लिमिटेशन ये थी कि पूरा का पूरा ग्रुप, अगर एक ग्रुप के अंदर 50 मेंबर हैं तो 50 के 50 मेंबर उस फाइल्स या उस फोल्डर को एक्सेस कर पाएंगे। हम ये नहीं कर सकते कि यार इस 50 में से 25 यूज़र या 25 मेंबर इस फाइल को एक्सेस कर सके, 25 इस फाइल को एक्सेस ना कर सकें। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं एसीएल्स। एसीएल्स हम देखेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।